नहीं है ये कचरा जिला है वीआईपी जिला नहीं है।
उत्तर प्रदेश सरकार स्वच्छता के नाम पे लाखों करोड़ों रुपए पूरे प्रदेश में दे रही है। अगर बात की जाए तो raebareli जिले की, हम इस समय मौजूद हैं raebareli जिले के रेलवे स्टेशन कॉलोनी परिसर के पास। आप तस्वीरों में साफ साफ देख सकते हैं कि यहाँ पे कूड़ा घर तो बन गया है, लेकिन कूड़ा किस तरीके से रोड पे जानवरों द्वारा लाया जा रहा। यही नहीं, बगल में यहाँ का प्रसिद्ध मंदिर माता मनसा देवी का मंदिर है, कुछ कदमों की दूरी पे रेलवे स्टेशन है। तो जिम्मेदार लोग इस ओर अनदेखी कर रहे हैं। लोग आते हैं, जाते हैं और इस बदबूदार कूड़े की दुर्गंध से दो चार होते हैं। तो कहीं ना कहीं नगर पालिका कर्मचारियों के ऊपर सवालिया निशान जरूर उठ रहा है। कुछ लोग भी जा रहे हैं, इनसे भी बातचीत करेंगे, जानेंगे। भैया क्या नाम है और कहाँ से आ रहे हैं?
मैं विजय कुमार हूँ भाई।
ये कूड़ा घर जो बना हुआ है, कूड़ा रोड पे पड़ा है, सही है?
ये हमारे समझ से तो गलत है। ये यहाँ पर raebareli जो यहाँ विकास प्राधिकरण है उसको देखना चाहिए।
बोलते हैं raebareli को वीवीआईपी जिला बोला जाता, क्या वीवीआईपी जिले की तस्वीरें?
नहीं है, ये कचरा जिला है, वीआईपी जिला नहीं है। अब इनको प्रशासन को ध्यान देना चाहिए, जिसके रख रखाव में उसे हटाना चाहिए। बगल में रेलवे स्टेशन है, ये बगल में अपने घंटा घर बाजार है यहाँ। अब इसके हिसाब में तो कुछ काम होना चाहिए। या हर बाहर का आदमी आता है, कोई आता है तो कहता मेरा सिटी गंदा है, ये फलाना ढिमका है।
कहाँ के रहने वाले हैं आप?
हम raebareli जिले के ही हैं।
अच्छा, बाहर जैसे आप रहते हैं, बाहर लोगों से बात होती होगी, बोलते होंगे वीवीआईपी जिला है, सोनिया गांधी का गढ़ है वो, तो क्या लग रहा है?
हाँ हाँ, सोना सोनिया गांधी का गढ़ है यहाँ बोलते हैं। अब हमें तो नहीं लग रहा बाहर से जो भी कुछ दिखे, लेकिन अंदर तो ऐसा नहीं लग रहा गढ़ है। या तो यहाँ का प्रशासन करना नहीं चाहता होगा।
जैसे कि हमारे साथ एक स्थानीय मौजूद थे, उन्होंने बताया कि बाहर हम लोग रहते हैं, वहाँ पे हम लोग बताते हैं कि सोनिया गांधी के गढ़ से हम लोग आए, लेकिन आप नज़ारा यहाँ का साफ-साफ खुद देख सकते हैं कि किस तरीके से गंदगी का अंबार लगा हुआ है और लोग बदबूदार रास्ते से आने जाने को मजबूर हो गए। ये रेलवे कॉलोनी परिसर है, यहाँ पे रेलवे के कर्मचारी लोग भी रहते हैं, उनके छोटे-छोटे बच्चे भी आते जाते हैं, बूढ़े बुजुर्ग भी आते हैं, जो इस बदबूदार कूड़े की चपेट में आकर के कई तरह की बीमारियों के शिकार होते हैं। लेकिन raebareli का नगर पालिका अगर बात की जाए तो नगर पालिका के आला अधिकारी साफ सफाई का दावा जरूर पेश कर रहे हैं और ये दावा आप साफ-साफ खुद तस्वीरों में देख सकते हैं कि किस तरीके से दावे को एकदम अगर बोला जाए तो जमीनी हकीकत इस दावे की कुछ दूसरी ही नजर आ रही है। तो कहीं ना कहीं अगर कोविड की बात की जाए तो कोविड का लगातार संक्रमण बढ़ रहा है। जिला प्रशासन हो या उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री लगातार साफ सफाई को लेकर के लोगों से विशेष अपील भी कर रहे हैं। लोगों से ये भी बोला जा रहा है कि अपने घर के आसपास साफ सफाई बनाए रखें, पानी का बहाव ना रहे, कूड़े से दूर रहें। लेकिन आप raebareli के नगर पालिका के कर्मचारियों की उदासीनता स्वयं देख सकते हैं कि किस तरीके से रोड पे कूड़ा फैला हुआ है और रेलवे कर्मचारी लगातार आते जाते हैं, उनके बच्चे भी आते हैं, परिजन भी आते हैं। भैया क्या नाम है आपका?
हमारा नाम अमित कुमार पाल है, मैं यहीं कॉलोनी में रहता हूँ।
अच्छा, ये अमित, ये कूड़ा घर जो बना है क्या सही है?
अब हमारे नरेंद्र प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी तो बोले कि बगल में कूड़ा रहने से बीमारियाँ बहुत होती हैं और इस रहने से बहुत ही दिक्कतें होती हैं, अब आपसे क्या बताएँ, बहुत ही ज़्यादा।
आप लोग कॉलोनी में रहते हो, छोटे छोटे बच्चे हैं, बुजुर्ग हैं, तरह तरह की बीमारियों से ग्रसित होते होंगे।
नहीं, बहुत ही ज़्यादा दिक्कत है, अब आपसे क्या बताएँ, अगर कहा जाए तो बहुत ही मजबूरी। मैं यही सदर विधानसभा से है, मेरी यहाँ के विधायिका अदिति सिंह हैं। हम लोग ये लोकल के हैं, फिर भी कॉलोनी ले रखे हैं। बहुत ही दिक्कत है, अब आपसे क्या बताएँ, बीमारियाँ इससे एक बार जाओ तो घर में समझ लीजिए चार बार उल्टी करना पड़ता है।
अगर बात की जाए कोविड के लगातार केसों में इजाफा हो रहा है, इस तरह की गंदगी है, लोग आते जाते हैं, नगर पालिका के लोगों को ध्यान देना चाहिए, वो ध्यान नहीं दे रहे।
नगर पालिका से बोला गया तो उन्होंने कोई ध्यान नहीं दिया। हमारे जब माननीय योगी मुख्यमंत्री जी आदेश करेंगे तो हो सकता है कि काम हो जाए, क्योंकि हम लोग उनका सपोर्टर भी है, सपोर्ट भी किया था।
कितनी समय से इस दुर्गंध को आप लोग झेल रहे हैं?
आज हमको यहाँ चार साल से।
चार साल हो गए, अभी तक नगर पालिका का कोई अधिकारी इस ओर ध्यान नहीं दे रहा है।
और हमारे बड़े भाई हैं, बहुत पुराने हैं, वो तो बहुत दिन से मतलब ये रहते हैं, हम तो अभी जल्दी में आए।
तो जैसे कि इन्होंने बताया कि लगभग चार सालों से हम लोग इस बदबूदार कूड़े में रहने के लिए मजबूर हैं, लेकिन नगर पालिका के जिम्मेदार आला अधिकारी इस ओर ध्यान नहीं दे रहे। यहाँ के स्थानीय लोग हैं, इनसे भी बात करेंगे, वो जानेंगे आखिरकार इस कूड़ेदान को लेकर के इन लोगों के मन में भी काफ़ी दिक्कतें रहती हैं, इन लोगों को भी काफ़ी असुविधाएँ होती हैं। भैया अपना नाम बता दीजिए।
गोविंद मिश्रा है भैया।
अच्छा, यहीं के रहने वाले हैं?
हाँ, यहीं पर, यही घर ही है भैया।
आप ये बताइए, जो सामने कूड़ादान आपके घर के सामने बना सही है?
ना, ये नाली भी नहीं सही है भाई और वो कूड़ादान भी नहीं सही है।
दिक्कतें क्या हो रही कूड़ेदान की वजह से?
पहली बात तो सबसे बदबू और कूड़ादान जो आप देख रहे हैं, कूड़ा अंदर पड़ना चाहिए, आता कॉलोनी तक है पूरा। नाली नाली बन गई, नाली कभी नहीं साफ होती, वो आगे पड़ा पूरा कूड़ा बंद है।
क्या कर्मचारी नगर पालिका के इस ओर आते हैं?
आते हैं, कूड़ा उठता है, ऐसी बात नहीं है। कूड़ा अंदर पड़ना चाहिए, गेट लगा है, बंद होना चाहिए, कभी बंद नहीं होता। बदबू मच्छर सब यही है भैया।
आप लोगों ने कभी नगर पालिका में कंप्लेन नहीं की?
कंप्लेन तब करी जाए जब सुनी जाए।
जैसा कि स्थानीय थे, इन्होंने बताया कि नगर पालिका के कर्मचारी कूड़ा लेने तो जरूर आते हैं, लेकिन लेकिन इस कूड़े को सुव्यवस्थित ढंग से यहाँ तक कि इस अगर बात की जाए कचरा घर में एक गेट लगा होना चाहिए, जिसकी वजह से जो कूड़ा छोटा जानवरों की वजह से रोड तक फैल रहा है तो उन लोगों को भी निजात मिल जाए। लेकिन नगर पालिका के जिम्मेदार आला अधिकारी इस ओर ध्यान नहीं दे रहे हैं और इसकी वजह से यहाँ के स्थानीय लोग हों या चाहे रेलवे कर्मचारी हों, सभी को दो चार होना पड़ रहा है, लेकिन नगर पालिका के कर्मचारी अपनी उदासीनता के चलते बाज नहीं आ रहे हैं। Rahul Mishra, r express, Raebareli.
Raebareli express, खबरें सबसे सटीक।